स्वागत है जी आपका Sports Hour पर, जुड़ गए हमारे खास सेगमेंट फैंटेसी 11 टॉपिक्स के साथ, जिसमें हम बात करते हैं कि भाई जो आज का मुकाबला है, एक जबरदस्त मुकाबला होने वाला है mumbai indians versus sunrisers hyderabad। तो ये एक मुकाबला एक ऐसा आप कह सकते हैं बैटल ऑफ जबरदस्त बल्लेबाज, मतलब आप कह सकते हैं कि टॉप ऑर्डर का जो होगा ना, जबरदस्त एक इंपैक्ट देखने को मिलने वाला है इस बार, क्योंकि आपको जो खिलाड़ी देखने को मिलेंगे यहां पर डेवाल्ड, मतलब अब ब्रेविस तो वहां पर फीचर करते हुए मुश्किल नजर आ रहे हैं, लेकिन आपको Rohit Sharma, Ishan kishan, Surya kumar yadav, तिलक वर्मा, और आप बात कर रहे हो फिर कैमरन ग्रीन, टिम डेविड, भाई क्या जबरदस्त बैटिंग लाइनअप है mumbai indians की। और वो जो दूसरी टीम है भाई, वहां पर भी इतने जबरदस्त खिलाड़ी हैं। लेकिन हम बात कर लेते हैं कि टॉप पिक्स mumbai indians से कौन होंगे, और जिसको आपके इंस्टिंक्ट बैक करे आप उस पर भी कॉल लगा सकते हैं, वरना जो हम लॉ ऑफ एवरेजेस की बात करते हैं और इस खिलाड़ी के इस तरीके से रन आए हैं, कंसिस्टेंट ये खिलाड़ी रहा है, तो मैं इसमें दाव लगाता हूं, वो होगी सेफ चॉइस। लेकिन आप out of the box calls पे भी जा सकते हैं, जिसे हम कहते हैं पंट्स, जिसे आप मानते हैं कि भाई ग्रैंड लीग में अगर जीतना है तो सबकी तरह नहीं सोचना होगा, थोड़ा सा हटके सोचना होगा, थोड़ा सा अलग सोचना होगा। मुझे ऐसा लगता है, देखिए आप Rohit Sharma, Ishan kishan, सूर्य कुमार, सूर्य कुमार की एक बड़ी जबरदस्त आप कह सकते हैं एक अच्छी पारी आ गई है, जिससे वो ग्रूव में आ गए, वापस वापस फॉर्म में आ गए हैं। मुझे ऐसा लग रहा है Surya kumar yadav, तिलक वर्मा, ये कैसे आपके लिए सेफ बेट्स होंगे, क्योंकि सबके ध्यान होंगे। देखिए सनराइजर्स में भी बड़े-बड़े बल्लेबाज हैं, लेकिन Surya kumar yadav, तिलक पे मैं ऐसा दाव लगा सकता हूं बल्लेबाजों में कि भाई इन्हें कम खिलाड़ी भी चूज करेंगे अभी, क्योंकि टॉप ऑफ द ऑर्डर सब चूज करते हैं। लेकिन Surya kumar yadav captain, vice captain, ये डेडली कॉम्बिनेशन आपके लिए हो सकता है। तिलक भी कंसिस्टेंटली परफॉर्म करके दे रहे हैं। अगर आप बॉलिंग एंड पे बात कर रहे हो तो आपके पास वहां पर देखिए जोफ्रा आर्चर मेरे ख्याल से तो अभी अवेलेबल नहीं होने चाहिए, तो आपके पास जो ऑप्शन बनते हैं डुआन यानसन खेले थे, पीयूष चावला आपकी टीम में जरूर होने चाहिए आपके लिए। आप कह सकते हैं एक ऐसी कॉल हो सकती है कि जो आपको अच्छे खासे इनाम जित-, जिता के दे सकती है। स्पिनर्स का बहुत अच्छा रोल रहा है अभी तक ipl में, स्पेशली रिस्ट स्पिनर, और पीयूष चावला की परफॉर्मेंस बड़ी जबरदस्त रही है। पीयूष चावला आपकी टीम में हो सकते हैं, आप इनको वाइस कैप्टन, कैप्टन में भी उस, उसमें भी उस कंटेंशन में भी रख सकते हैं। अदर देन that अगर आपको पंट कॉल खेलनी है, कुछ आउट ऑफ द बॉक्स खेलनी है कॉल, अगर आपको अर्जुन तें-, तेंदुलकर जैसे इनको मौका मिला, इनकी परफॉर्मेंस आ गई, दो एक विकेटें आ गई, तो ये ऐसी कॉल्स होंगी कि इनको कोई, इन पर कोई दाव नहीं लगाएगा। मतलब बहुत ही रेयरिटी ऐसी होगी कि भाई जब इतने बड़े-बड़े नाम हैं, Rohit Sharma, ईशान, सूर्या, तिलक, कै-, कैमरन ग्रीन, तो सब हर किसी की नजर ना इन्हीं खिलाड़ियों पर रहेगी। ऋतिक शौकीन, अर्जुन तेंदुलकर, कोई इन पर दाव नहीं लगाएगा वाइस कैप्टन, कैप्टन। आपको अपने इंस्टिंक्ट बैक करनी है। अगर आप वन ऑन वन खेलते हैं तो आप सेफ कॉल के लिए जा सकते हो, लेकिन अगर ग्रैंड लीग में जीतनी है भाई तो आपको ऐसी ही टीम बनानी पड़ेगी जो बहुत कम लोग सोच पाएंगे, उसमें ऐसी ही कॉल्स आपके लिए पंट काम करेंगी। मतलब आप कम, मतलब जिसे कहते हैं ना, जिसमें स्टेक्स बहुत ज्यादा होंगी, लेकिन आपको यह है कि आपको इन्वेस्ट ज्यादा नहीं करना पड़ेगा, आप कम पैसों में भी खेल सकते हैं। ऋतिक शौकीन पे आपने दाव लगा दिया भाई, इसकी दो तीन विकेटें आ गई, तो ये आपके लिए एक बहुत बड़ा पंट साबित हो सकता है, क्योंकि पीयूष चावला तो हम मान के ही चल रहे हैं जिस तरह की उनकी परफॉर्मेंस आ रही है, उनको तो सभी रखेंगे। अगर आप मुझसे पूछें जो एक सेफ कॉल भी हो सकती है, देखिए अभी तक Rohit Sharma का बस एक ही आप कह सकते हैं एक बड़ी पारी आई है। ईशान की अब हमने देखा कि के आर वर्सेस उनकी एक जबरदस्त पचास वहां पर आई थी। Surya kumar yadav पे तो भाई आप एनी डे काउंट कर सकते हो। मुझे तो ऐसा लगता है अगर आप तीन पे बैक करेंगी mumbai indians, Surya Kumar तो आपके लिए भाई सबसे बेस्ट पिक होने वाले हैं कप्तान की। तिलक वर्मा पे आप बैट लगा सकते हो भाई, Tilak Varma out of the box वाली चीजें होती हैं कि आप ऐसे कॉम्बिनेशन बनाइए जो बहुत कम लोग चूज करेंगे। तिलक वर्मा पीयूष चावला भी बड़ी सेफ कॉल है, SKY पीयूष चावला बड़ी सेफ कॉल है, Rohit Sharma Ishan kishan any day आप इन्हें रख सकते हो। कैमरन ग्रीन बैट और बॉल दोनों से करके दे सकते हैं, आप इनको भी वाइस कैप्टन कैप्टन में भी चूज कर सकते हो। मुझे तो ऐसे ही लग रहा है भाई कि Surya kumar yadav की एक और बड़ी पारी आ रही है, मैं तो इनको बैक करूंगा। और Piyush Chawla any day with the ball एक बहुत हैंडी ऑप्शन आपके लिए होंगे। डुआन येंसन को वहां पर मौका मिला था, लेकिन आप देखते हैं कि यार बेरेंडॉफ या फिर डुआन येंसन, तो आप इलेवन वहां पर देख लीजिएगा। तो ये था जी इस टीम से। अब हम चलते हैं दूसरी टीम पे, फिर हम बात करेंगे कि ओवरऑल आप दोनों में से किसको टॉप पिक्स वहां पर चूज कर सकते हो, बेस्ट कंटेंडर्स कौन हो सकते हैं या जिनको मैं चूज करूंगा। अब देखिए इस टीम में सब अवेलेबल हो गए हैं। पहले प्रोटियाज की जो वो तिकड़ी थी, हेनरिक क्लासन हो गए, वहां पर आपके Aiden Markram कप्तान वो अवेलेबल नहीं थे पहले, लेकिन अब हम देखा, अब हमने देखा है कि हेनरिक क्लासन भी है वहां पर, और आपके पास वहां पर Aiden Markram भी है, मार्को येंसन भी है, पूरी टीम इनकी कंप्लीट है। लेकिन आपको वाइस कैप्टन कैप्टन किसे चूज करना है। देखिए मयंक अग्रवाल, इनके लिए ऐसा रहा है कि अभी तक पारी नहीं आई है, लेकिन आप इस खिलाड़ी पे दाव लगा सकते हैं। देखिए बहुत कम लोग इन पे दाव लगाएंगे क्योंकि परफॉर्मेंस उस तरीके की नहीं है, लेकिन एक आप एक पंट कॉल खेल के देख लीजिए कि भाई मयंक की पारियां नहीं आ रही है, एक अच्छी पारी आएगी, लोग इसे कम चूज करेंगे और मेरी वहां पर चांदी हो जाएगी। ऐसे ही सबकी नजरें होंगे। देखिए हैरी ब्रुक का एक सौ आ गया है, सब हैरी ब्रुक के पीछे पड़ेंगे, सभी ग्रैंड लीग में चाहेंगे हैरी ब्रुक मेरी टीम का कप्तान हो। आप थोड़ा सा अलग जाकर वहां पर राहुल त्रिपाठी पर लगा दीजिए, लगा दीजिए दाव, क्योंकि भाई स्पिनर्स को भी बहुत अच्छा मारते हैं, पेसर्स को भी जबरदस्त स्ट्राइक रेट है, तो राहुल त्रिपाठी जैसा खिलाड़ी आपकी टीम में होना चाहिए। आप इन पे कैप्टन वाइस कैप्टन वाला पंट खेल सकते हो, क्योंकि जैसे हमने बात करी मुंबई की भी बैटिंग बड़ी जबरदस्त है, तो आपके हैरी ब्रुक सबसे सेफ कॉल हो सकते हैं, क्योंकि भाई इस खिलाड़ी का आप सौ आ गया है, शेर के मुंह में खून लगने वा-, खून लगने वाली बात है, और मुझे लगता है कि यार ये खिलाड़ी अब कंसिस्टेंटली परफॉर्म करेगा, ये आपके लिए सेफ कॉल हो सकती है। ऐसे ही कप्तान Aiden Markram भी, Aiden Markram भी एक ऐसे खिलाड़ी है जो कंसिस्टेंटली आपके लिए पैंतीस, चालीस, पचास ऐसे वाले स्कोर्स कर सकता है, वो आपके लिए एक बड़ा जबरदस्त ऑप्शन है। अगर आपको एक पंट चॉइस चूज करनी है, वॉशिंगटन सुंदर जैसे हो गए, बैट और बॉल दोनों से कंट्रीब्यूट करते हैं। आपने अभिषेक को भी खिलाया, अभिषेक शर्मा को देखिए बहुत कम लोग इनको पिक करने वाले हैं as a captain vice captain, आप इन पर दाव लगा सकते हैं। बॉलिंग में अगर हम आए, भुवी अच्छा कर रहे हैं आपके पास, हमने देखा कि वहां पर भुवी नटराजन आपके डेथ में ही करते हैं, आप मार्को येंसन पर भी दाव लगा सकते हैं अपनी टीम में। आपको ऐसे कॉम्बिनेशन चूज करने हैं कि जो बैटिंग हैवी ज्यादा है आप वहां से बैटर चूज करिए। और बॉलिंग तो आप जैसे हमने दोनों बॉलिंग की बात कर रहे हो, पीयूष चावला को आप मुंबई से चूज कर सकते हैं, इधर से आप मार्कंडे आपकी टीम में होने ही होने चाहिए। बाकी आपके पास जो दो बॉलर्स को आप अपनी टीम में फिट इन करोगे वहां पर Bhuvneshwar kumar भी आ जाएंगे और आप मार्को येंसन पर भी दाव लगा सकते हो। बैटिंग को आप ऐसे यूज कर सकते हो, अगर आपको छह, मान लीजिए छह बल्लेबाज चूज करने हैं तो तीन आप सेफ कॉल्स के साथ जाइए, वहां पर आपके सूर्य कुमार को आप बैक कर लीजिए, तिलक को बैक कर लीजिए, Rohit Sharma को बैक कर लीजिए। उनके अलावा यहां से आपने बात करी हैरी ब्रूक हो गए, राहुल त्रिपाठी हो गए, और आप अगर मानना चाह रहे हैं कि यार Aiden Markram की वहां पर आपको लग रहा है अच्छी पारी आएगी, ये आपके सेफ कॉल्स हो गए। तीन बल्लेबाज यहां से, तीन बल्लेबाज मुंबई से। अगर आपको थोड़ी सी out of the box calls choose करनी है तो मेरे ख्याल से जैसे हम बात कर रहे हैं वॉशिंगटन, जैसे अभिषेक शर्मा आपकी टीम में आपने रख लिए, कैप्टन वाइस कैप्टन इन्हें बना दिया, इनकी परफॉर्मेंस आएगी तो आपके जीतने के बहुत ज्यादा चांसेस होंगे। वैसे ही राहुल त्रिपाठी हमने देखा, अभी देखिए उनकी पारी एक ड्यू है, मुझे लग रहा है राहुल त्रिपाठी की एक अच्छी पारी आ रही है, तो अगर मुझे यहां से चूज करना होगा तो मेरे कप्तान राहुल त्रिपाठी होंगे। वैसे ही अगर हम बात कर रहे हैं बॉलर्स में भी, देखिए उमरान मलिक का अभी इतना सही नहीं जा रहा, उनकी पिटाई थोड़ी ज्यादा हो रही है, लेकिन आप उमरान पे भी बैकिंग लगा सकते हैं। शॉर्ट बॉल तेज करेंगे, मुंबई के बैटर्स को चैलेंज करेंगे जरूर अपनी पेस से, तो I think मुझे ऐसा लग रहा है कि एक पारी, सॉरी, एक अच्छी बॉलिंग परफॉर्मेंस उनकी तरफ से भी आ रही है। हमने यही बात करी, देखिए सेफ चॉइसेस आपके लिए और आपके पंट चॉइसेस, ऐसे का एक अच्छा ब्लेंड अगर आप बनाओगे तो फैंटेसी इलेवन में भाई कभी आप चूकोगे नहीं, किसी भी आप किसी भी फैंटेसी लीग में खेलोगे आपके वहां पर चांदी होगी। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। फिलहाल लेता हूं इजाजत, जय हिंद जय भारत। भैया इनको अपलोड पे लगा देना है ना।